अस्सलाम वालेकुम YouTube family, welcome to my channel. तो आज की जो मेरी रेसिपी है वो है Arabic Shawarma की। ये बहुत ही डिफरेंट टाइप का एक शवारमा बनता है। तो शवारमा बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक बाउल चिकन ले लिया है और उसको स्ट्रिप्स में कट कर लिया है। इसमें मैं ऐड करूँगी one tablespoon ginger-garlic paste, थोड़ा सा विनेगर, सिल्क सिरका। अब मैं इसमें शामिल करूँगी chilli sauce, two tablespoon almost हमने चिली सॉस ऐड करना है, वाइट पेपर, उसके बाद ब्लैक पेपर ऐड करूँगी मैं इसके अंदर। यहाँ पर रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ, सॉल्ट ऐड करूँगी, ब्लैक पेपर, धनिया पाउडर, हल्दी। यहाँ पर मैं इसके अंदर सोया सॉस ऐड करूँगी अब, और इसमें रेड चिली फ्लेक्स डालकर अब इसको अच्छे तरीके से मैरिनेट करके मैं ओवरनाइट के लिए फ्रिज में प्लेस कर दूँगी। तो हमारा चिकन जो है यहाँ पर मैरिनेट हो गया, तो अब इसको ओवरनाइट के लिए हम रख देंगे। अब यहाँ पर जो है पिकल्ड हम सैलेड स्टार्ट करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर क्यूकम्बर ले लिया है, खीरा, और यहाँ पर मैंने थोड़ी सी गाजर ले लिया और उसको लंबाई में काट लिया। यहाँ पर सबसे पहले मैं बाउल में ऐड करूँगी विनेगर, उसके बाद OIL ऐड करूँगी मैं इसके अंदर, और साथ में मैं इसके अंदर सॉल्ट ऐड करूँगी। अब मैं अच्छे तरीके से इन सब चीज़ों को आपस में मिक्स करके और सारी वेजिटेबल्स इसके अंदर ऐड कर दूँगी और सारी रात के लिए इसको एक नाइट के लिए हम फ्रिज में रख देंगे ताकि अच्छे तरीके से वो सोक हो जाएँ। अब हम यहाँ पर डो तैयार करेंगे tortillas बनाने के लिए। यहाँ पर मैंने लिया है फ्लोर, जो आप बेकिंग के लिए लेते हैं, मैदा, उसके अंदर मैंने बेकिंग पाउडर ऐड किया है। यहाँ पर मैं इसके अंदर सॉल्ट ऐड कर रही हूँ, फिर मैंने इसके अंदर OIL ऐड कर रहा। अब मैं इसको अच्छे तरीके से मिक्स करूँगी ताकि जो हमारा फ्लोर है वो सारा का सारा अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाए, सॉफ्ट डो हमारी प्रिपेयर हो। तो यहाँ पर इसको मैंने अच्छे तरीके से मिक्स किया। अब मैं इसके अंदर टर्न थोड़ा थोड़ा करके वाटर ऐड करूँगी और सारा वाटर जो है वो इसके अंदर मिक्स करके मैं अच्छे तरीके से डो जो है वो नेट कर लूँगी, गूंद लूँगी। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करूँगी आहिस्ता आहिस्ता, आपने एकदम से पानी नहीं ऐड करना ताकि हमारी जो डो है वो बहुत पतली ना गुंज जाए। तो अब डो तैयार हो गई है, तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा OIL लेकर और उसके ऊपर प्लेस कर दूँगी OIL ताकि हमारी जो डो है वो ज़्यादा स्टिकी ना रहे, कंसिस्टेंसी आ जाए। यहाँ डो पे मैंने OIL लगा दिया और अब इसको मैं 15 मिनट्स के लिए जो है एक गीले टॉवल से थोड़ी देर के लिए इसको मैं साइड पर रख दूँगी। अब यहाँ पे मायो बनाने के लिए मैंने मायो में सॉल्ट और थोड़े से गार्लिक के चंक्स डाले थे और उसको ब्लेंड कर लिया था। यहाँ पर 15 मिनट्स हो गए हैं और हमारी जो डो है वो प्रिपेयर हो गई है। तो अब मैं इसको बाहर निकालूंगी और इसको अच्छे तरीके से गूंदूंगी। यहाँ पर सबसे पहले थोड़ा सा मैदा डस्ट करूँगी, इसके ऊपर मैं डो को प्लेस करके इसके ऊपर मैदा लगाऊंगी थोड़ा सा, और अब मैं इसको अच्छे तरीके से जो है वो गूंद लूँगी ताकि जो इसके अंदर एयर के वैक्यूल्स हैं वो सारे रिमूव हो जाएं।
ये देखें अब इसको कितनी स्मूथ सी डो गूंदी गूंदी है। यहाँ पर हमारी डो जो है वो बहुत स्मूथ सी प्रिपेयर हुई है। यहाँ पर डो तैयार हो गया। मैं इसके कट लगा कर और इसके छोटे छोटे से जो है पेड़े बना लूँगी। तो यहाँ पर मैंने सब कट्स लगा लिए थे। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर अब मैं इस तरह करके इसको पेड़े बना रही हूँ इसके। आपने भी इस तरह करके इसके पेड़े बना लेने छोटे छोटे से। तो यहाँ पर जो है पेड़े वो सारे तैयार हो गए हैं। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, इनसे अब tortillas बनाएंगे। टोर्टिला बनाने के लिए मैंने पैन को प्रीहीट कर लिया था 15 मिनट्स के लिए चूल्हे पर रख कर। अब एक एक पेड़ा मैं लेती जाऊंगी और इसको बहुत बारीक भी नहीं गूंदना हमने, ना बहुत मोटा गूंदना है। तो अब मैं इसके tortillas रोटी की तरह ही प्रिपेयर करूँगी। बेसिकली ये tortillas जो है रोटी की तरह ही बनाए जाते हैं, लेकिन ये पकाए पूरे तरीके से पकाए नहीं जाते। इनको हम थोड़ा सा जो है वो कच्चा रखते हैं। तो इस तरह करके अब मैं इसको अच्छे तरीके से बेल लूँगी। और मैं आपको, अगर आपको लगे कि डो जो है वो स्टिक हो रही है बेलन के साथ, तो आप उस पर थोड़ा सा मैदा लगा लें। तो यहाँ पर मैंने डो ऑलमोस्ट प्रिपेयर कर ली है। तो मैं अब इसको अच्छे तरीके से यूँ बेल कर, और अब ये देखिए आपने इसको अच्छे तरीके से बेलना है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इसकी आपने किस तरह मोटाई रखनी है। देखें इस तरह इतनी बारीक होनी चाहिए टोर्टिला जो है आपकी। अब मैं क्या करूँगी कि मैं इसको अब पैन जो हमारा प्री हीट हुआ हुआ था उसके ऊपर मैंने प्लेस कर दिया। जब आपको ऊपर थोड़े से बबल्स शो होने लगेंगे कि रोटी जो है वो फूल रही है, तो आपने इसकी साइड को है चेंज कर देना है। आपने इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना ताकि जो हमारा टोर्टिला है वो सख्त ना हो जाए। इसको आपने सॉफ्ट रखना है। ये देखें इस तरह बबल्स आ गए हैं। तो मैंने जो है ये देखें इस तरह करके आपने बस इसको हल्का सा सेकना है। ये देखें इस तरह दिखेगा ये। तो यहाँ पर जो है मैंने सारे tortillas जो हैं वो रेडी कर लिए थे। ये देखें कितने, बस ज़्यादा नहीं पकाने आपने इनको, बस थोड़ा सा हल्का सा ही बस आपने तलना सा है, मतलब फ्राई हल्का सा सेकना है। अब यहाँ पर मैं फ्राइज़ बनाऊंगी। तो फ्राइज़ बनाने के लिए मैंने टू टू थ्री जो हैं वो पोटैटोज़ काट लिए थे फ्राइज़ की शेप में, और उसको मैंने बस डीप फ्राई किया है यहाँ पर। तो ये फ्राइज़ जो हैं हमारे रेडी हो गए हैं। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, chicken जो है हमारा मैरिनेट करने के लिए हमने रखा हुआ था, अब हम उसको कुक करेंगे। पैन में मैंने थोड़ा सा OIL ऐड किया और अब मैं इसके अंदर chicken डालकर इसको chicken को अच्छे तरीके से कुक करूँगी। क्योंकि हमारे स्लाइसेस जो हैं वो बहुत बारीक हैं, तो आपको इसको डीप फ्राई करने का कोई ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा OIL भी कंज्यूम करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो है थोड़े से OIL के अंदर ये अच्छे तरीके से कुक हो जाएंगे। अगर आपको लगे कि थोड़ा सा कच्चापन है इसमें, तो आप इसको स्टीम से भी है, स्टीम देकर भी आप इसको कुक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा मीडियम फ्लेम किया हुआ था, मैं यहाँ पर इसको तेज़ फ्लेम करके और इसको 15 मिनट्स के लिए कुक करूँगी।
यहाँ पर अब ये मैंने कुक करने के लिए स्टार्ट कर दिया है। फ्लेम मैंने थोड़ा सा तेज़ कर दिया है। ऑलमोस्ट थ्री टू फोर मिनट्स के बाद या फाइव टू सिक्स मिनट्स के बाद चिकन जो है, ये देखिए हमारा वाटर उसने पानी छोड़ने लग गया है चिकन जो है। अब मैं इसके अंदर थोड़ी देर बाद वाटर ऐड करके और इसको स्टीम पे कुक होने के लिए रख दूँगी। ये देखें बहुत ही अच्छा सा चिकन हमारा जो है मैरिनेटेड और टेंडर चिकन हमारा जो है वो प्रिपेयर होगा इस तरह। यहाँ पर ये चिकन जो है कुक हो रहा है। आप चाहें तो थोड़ी थोड़ी देर बाद इसकी साइड्स जो हैं वो चेंज करते रहें ताकि ये किसी तरफ से कच्चा ना रह जाए। अब मैं यहाँ पर इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और थोड़ा सा फ्लेम तेज़ करके मैं इसको वन मिनट्स तक जो है ना वो कुक करके और इसको ना अच्छे तरीके से पक्के पकने के लिए इसके ऊपर कवर करके लिड और इसको ना रख दूँगी। तो यहाँ पर अब पानी में बबल्स आने स्टार्ट हो गए हैं। मैंने यहाँ पर साइड्स जो हैं वो चेंज कर दी है सारे चिकन की। अब मैं इसको मीडियम फ्लेम पर जो है ताकि ये लगे ना तो इसके ऊपर मैं लिड डालकर और इसको टेन टू ट्वेल्व मिनट्स के लिए जो है मैं इसको कुक करूँगी। आपने मीडियम फ्लेम पे करना है ताकि चिकन हमारा नीचे लग ना जाए पैन में। तो यहाँ पर टाइम ओवर हो गया है तो हमारा चिकन जो है वो रेडी हो गया है। देखिए इसमें किसी किस्म का पानी नहीं बचा और जो चिकन है वो सारा पानी जो है इसका ड्राई हो गया है और ये अच्छे तरीके से कुक हो गया है। आप चाहें तो दो से तीन मिनट्स जो हैं वो इसको स्टीम भी यूँ करके हल्का सा पैन पे कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो है मैंने शवारमा बनाना है तो उसके लिए मैं सबसे पहले टोर्टिला लेकर उसके ऊपर मैंने मायो लगाई, मायो का पेस्ट लगाया। बहुत ही अच्छा मायो का पेस्ट बना था लिटरली। तो अब इसके अंदर मैं फ्राइज़ रखूँगी। आप चाहें तो इसमें ऑलिव्स भी ऐड कर सकते हैं, जलपीनोज़ भी ऐड कर सकते हैं और कॉर्न्स भी ऐड कर सकते हैं। मेरे पास मुझे मेरे घर में ये चीज़ें पसंद की जाती हैं तो मैंने इसलिए थोड़ा सा बस इसी तरह ही बनाया था। अब ये हमारे शवारमा जो हैं वो रेडी हो गए हैं। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आई होगी। दुआओं में याद रखिएगा, सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।